नमामि सद्गुरुं शांतम सच्चिदानंद विग्रहम पूर्ण ब्रह्म परानंदम ईशम आलंदी वल्लभम। प्रिय शिक्षार्थियों, NIOS के स्टूडियो में आप सबका पुनः आज स्वागत अभिनंदन। मैं डॉक्टर चंदन कुमार मिश्र, सहायक आचार्य वेद विभाग, श्री जगन्नाथ संस्कृत विश्वविद्यालय पुरी से आप सबके मध्य उच्चतर माध्यमिक कक्षा के वेदाध्ययनम पाठ्यक्रमांतर्गत 25वें पाठ जो पृथ्वी सूक्तम के नाम से है उसके अध्ययन के लिए उपस्थित हूँ। इस पाठ में हम पृथ्वी सूक्तम के प्रथम भाग का अध्ययन करेंगे। ऋषिभिः दृष्टानां शब्दानाम् आख्या वेद इति। ते च शब्दाः यथायथं मौखिकपरम्परया सहस्रशः वर्षाणि आस्तिकैः सुरक्षिताः। यतो हि संस्कृतसाहित्ये वेदाः तुङ्गस्थानम् अधिकुर्वन्ति। भारते धर्मव्यवस्था वेदायत्ता एव। वेदाः स्वतः प्रमाणं। ते हि वेदाः चत्वारः: ऋग्वेदः, यजुर्वेदः, सामवेदः, अथर्ववेदश्चेति। प्रकृतपाठे अस्मिन् अथर्ववेदीयं पृथिवीसूक्तं वर्ण्यते। यथा इन्द्रादिसूक्तेषु इन्द्रादिदेवाः विविधरूपेण वर्णिताः, तथैव अस्मिन् पृथिवीसूक्तेऽपि पृथिवी विविधरूपेण वर्णिता। ऋषियों के साक्षात्कार के द्वारा ऋषियों को जो दृष्ट शब्द हैं उनकी ही आख्या वेद है, वे ही वेद कहे जाते हैं। कहा गया है ऋषयः मंत्रद्रष्टारः, अर्थात ऋषिगण अपने तप प्रभाव से, तपस्या के आशीर्वाद स्वरूप उनको मंत्रों का साक्षात्कार हुआ और वही मंत्र वेद के नाम से प्रख्यात हैं। वे शब्द परंपरा से हजारों वर्षों तक धर्माचार्यों के द्वारा, ऋषियों के द्वारा, आस्तिक समुदायों के द्वारा मौखिक परंपरा में सुरक्षित किए गए हैं। वेदव्यासादि से प्रारंभ करके अद्यावधि वह वेदाध्ययन की मौखिक परंपरा सुचरित है। संस्कृत साहित्य में वेदों का स्थान अत्यंत उन्नत स्थान है। भारत में धर्म की व्यवस्था वेदाधार ही है। वेद स्वतः प्रमाण होते हैं। वेदोक्त विषयों में संदेह नहीं किया जाता, ऐसी भारतीय मनीषा का प्रमाण है। वे वेद क्रमशः चार होते हैं: ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। इस पाठ में हम लोग अथर्ववेद से संबंधित पृथ्वी सूक्त का वर्णन पढ़ेंगे। जैसे अन्य अग्नि, इंद्र इत्यादि सूक्तों में तत्तत् देवताओं की विविध रूपेण विविध प्रकार से वर्णन करते हुए स्तुति किया गया है, उसी प्रकार इस पृथ्वी सूक्त में भी पृथ्वी से संबंधित पृथ्वी को विविध रूप में प्रदर्शित करते हुए पृथ्वी माता की, भूमि माता की स्तुति की गई है। वस्तुतः अथर्ववेदीय पृथ्वी सूक्ते त्रिषष्टिः मन्त्राः सन्ति। तेषु मन्त्रेषु विंशतिः मन्त्राः एव अस्मिन् पाठे पाठ्यत्वेन प्रदत्ताः सन्ति। अस्य सूक्तस्य अथर्वा ऋषिः, भूमिः पृथिवी च देवते। अथर्वा ऋषिः पृथिवीं विविधरूपेण अस्मिन् सूक्ते वर्णितवान्। अथर्ववेद के पृथ्वी सूक्त में कुल तिरसठ मंत्रों का संकलन है, किंतु उन तिरसठ मंत्रों में से प्रारंभिक बीस मंत्रों का संकलन इस पाठ के लिए किया गया है। आपके पाठ्यक्रम में पृथ्वी सूक्त से संबंधित प्रारंभ से बीस मंत्र ही संकलित हैं। इस पृथ्वी सूक्त के ऋषि अथर्वा हैं और भूमि और पृथ्वी दो इसके देवता हैं। अथर्वा ऋषि के द्वारा इस सूक्त में पृथ्वी को विविध रूपेण, विविध प्रकार से वर्णन किया गया है। इस पाठ के निम्नलिखित कुछ उद्देश्य हैं। पृथ्वी सूक्त को पढ़ने से आप इसका मूल संहिता पाठ कैसे होता है ये जान सकेंगे और पृथ्वी सूक्तों के मंत्रों के पदपाठ का भी आपका, आपको अवबोध होगा। मंत्रों के आप अन्वय करने में पारंगत होंगे और इसी प्रकार पृथ्वी सूक्तोक्त मंत्रों के अर्थ ज्ञान में भी आपकी रुचि बढ़ेगी और पृथ्वी के विविध रूपों का वर्णन आप स्वयं भी पढ़ने के बाद कर सकते हैं। पृथ्वी सूक्त का प्रथम मंत्र इस प्रकार है। मूल संहिता का पाठ प्रथम किया जाएगा, अनंतर पद पाठ किया जाएगा। प्रथम मंत्र है, हरि ओम सत्यम बृहद्रुतमुग्रं दीक्षा तपो ब्रह्म यज्ञः पृथिवीं धारयन्ति। सा नो भूतस्य भव्यस्य पत्न्यूरुं लोकं पृथिवी न कृणोतु। मैं पुनर् एक बार इस मंत्र का पाठ करता हूँ। सत्यं बृहद्रतमुग्रं दीक्षा तपो ब्रह्म यज्ञः पृथिवीं धारयन्ति। सा नो भूतस्य भव्यस्य पत्न्यूरुं लोकं पृथिवी नः कृणोतु। यह मूल संहिता का पाठ हुआ। इसके बाद इसका पदपाठ प्रस्तुत है। ओम सत्यम बृहत ऋतम उग्रम दीक्षा तपः ब्रह्म यज्ञः पृथिवीं धारयन्ति। सा नः भूतस्य भव्यस्य पत्नी ऊरूं लोकं पृथिवी नः कृणोतु। यह पदपाठ हुआ। इस मंत्र के सरलार्थ का हम प्रतिपादन करते हैं। मंत्र में जैसा कि कहा गया, सत्यम बृहत्ृतम उग्रम दीक्षा तपः ब्रह्मयज्ञः पृथ्वीं धारयन्ति। अर्थात यह जो सत्य, बृहत, ऋत, उग्र, दीक्षा, तप और ब्रह्म यज्ञ इत्यादियों को पृथ्वी धारण करती है। और जो व्यक्ति इन सबों से अलंकृत रहता है, जो सत्यनिष्ठ रहता है, जो हृदय, जिसका हृदय महान हो, जो सर्वदा सत्य के सत्य कर्मों में, ऋतुरूपी कर्मों में व्याप्त रहता, जो उग्र का तात्पर्य इसमें है, जो तेज से युक्त हो और जो विद्वान हो, तपस्वी हो, ब्रह्मवेत्ता हो, यज्ञ कर्म में रत रहता हो, इन गुणों से जो अलंकृत रहता हो, उसको पृथ्वी धारण करती है और पृथ्वी इन सभी गुणों से विशिष्ट तत्वों को धारण करती है। अतीतानागतानां पत्नी पृथ्वी अस्माकं कृते महल्लोकम प्रयच्छेत। अतीत कहते हैं व्यतीत हुए काल को, भूतकाल को, और अनागत कहते हैं भविष्य काल को। भूत भविष्य दोनों के पत्नी स्वरूपा यह भगवती वसुधा पृथ्वी हम हमारे सबके लिए पृथ्वी अपने दिव्य स्थान को प्रदान करें, महनीय लोक को प्रदान करें, ऐसी प्रार्थना इस मंत्र में ऋषि के द्वारा की गई है। अग्रिम मंत्र है, ओम असंबाधं बध्यतो मानवानां यस्या उद्वतः प्रवतः समं बहु। नानावीर्या ओषधीर्या बिभर्ति पृथिवी न प्रथतां राध्यतान्नः। पुनरेक बार मैं मूल मंत्र का पाठ करता हूँ। असंबाधं बध्यतो मानवानां यस्या उद्वतः प्रवतः समं बहु। नानावीर्या ओषधीर्या बिभर्ति पृथिवी न प्रथतां राध्यतां नः। यह मूल संहिता का मंत्र हुआ। इसके बाद इसका पदपाठ प्रस्तुत है। असंबाधं मध्यतः मानवानां यस्याः उत वताः प्रवतः समं बहु नानावीर्याः ओषधीः या बिभर्ति पृथिवी नः प्रथतां राध्यतां नः। इस प्रकार इसका पदपाठ किया जाता है। अब इस मंत्र के सरलार्थ को विचार करते हैं। मंत्र में प्रतिपादित है कि या अवद्धामपि मानवान बध्नाति यस्याः भूमिः वैचित्र्यपूर्णा या बहुशक्ति संपन्न औषधि वृक्षान् धारयति सा पृथिवी अस्माकं समीपे विस्तीर्णा भवतु, अस्माकं कृते पुष्पैः शोभिता भवतु। ऐसा जो अबद्ध मानवों को भी अपने सीमा क्षेत्र में बांधती है और जो भूमि विविध रूप से वैचित्र्यपूर्ण है, बहुत सारी औषधीय शक्तियों से संपन्न है, औषधि वृक्षों को धारण करती है, जिसमें जल शक्ति भी समन्वित है, ऐसी भगवती पृथ्वी हमारे लिए, हमारे समीप अत्यंत विस्तीर्ण अवस्था में प्राप्त होवें, भगवती हमारे लिए विस्तारित होवें, हमारे लिए, हम सभी यजमानों के लिए पुष्पों से शोभित वह वसुधा होवे और देखने में सौंदर्य युक्त वह भगवती वसुधा का स्वरूप हम सभी के सम्मुख उपस्थित होवे, ऐसी प्रार्थना इस मंत्र में ऋषि के द्वारा की गई है। अग्रिम मंत्र है, यस्यां समुद्र उत सिन्धुरापो यस्यामन्नं कृष्टयः सम्बभूवुः यस्यामिदं जिन्वति प्राणदे जत्सा नो भूमिः पूर्वपेये दधातु।
मैं पुनर् एक बार मंत्र पाठ करता हूँ। यस्यां समुद्र उत सिंधुरापो यस्यामन्नं कृष्टयः संबभूवुः यस्यामिदं जिन्वति प्राणदे यत्सा नो भूमि पूर्वपेये दधातु। ऐसा इस मंत्र का पाठ किया जाता है। इसका पदपाठ इस प्रकार है। यस्याम समुद्रः उत सिंधुः आपः यस्याम अन्नं कृष्टयः संबभूवुः यस्याम इदं जिन्वति प्राणत एजत सा नः भूमिः पूर्वपेये दधातु। यह पदपाठ किया जाता है। इस प्रकार इस मंत्र के सरलार्थ को विचार करते हैं। मंत्र में कहा गया, यत्र समुद्राः नद्यः जलानि च सन्ति, यत्र शस्यादयः कर्षणकारिणः मानवाः संभूताः भवन्ति, यत्र प्राणशीलाः गतिशीलाः जीवन्ति, सा भूमिः अस्मान् प्रथम पान सदृशे आनंदे प्रस्थापयतु। अर्थात ऋषि कहता है, जहाँ बहुत सप्त समुद्र, जहाँ सागरें, नदियाँ और इस प्रकार के विविध जल रहते हैं, जहाँ शस्य, शस्य कहते हैं धन धान्य संपदा को, धान्य संपदाओं का विशेष नाम शस्य है, तो जहाँ धान्य इत्यादियों को कर्षण करने वाले, काटने वाले, धान पृथ्वी से निकलने के बाद जो कृषि समुदाय है वह उस धान को कर्षण करके अपने घर में लेता है। तो ऐसे शस्यादियों के कर्षण करने वाले मानवाः संभूता होती, जहाँ ऐसे मानव उत्पन्न होते हैं, जहाँ नदियाँ रहती हैं, जहाँ समुद्र प्रवाहमान होता, जहाँ जल रहते हैं, जहाँ पर प्राणशीलाः गतिशीलाः जीवंती, अर्थात प्राणयुक्त और गतिशील सचल जीव लोग जीवित रहते हैं, वह भूमि हमारे लिए, हम सभी को प्रथम पान सदृशे आनंदे प्रस्तावयतु। जैसे प्रथम दुग्धपान या जलपान करने पर सद्यः आनंद की प्राप्ति होती है, उसी प्रकार प्रथम आनंद में वह भूमि हमें उपस्थित करावे, ऐसी प्रार्थना इस मंत्र के द्वारा ऋषि किया है। अग्रिम मंत्र है, यस्याश्चतस्रः प्रदिशः पृथिव्या यस्यामन्नं कृष्टयः संबभूवुः या बिभर्ति बहुधा प्राणदे जत्सा नो भूमिर्गोष्वप्यन्ने दधातु। पुनर् एक बार मैं मंत्र पाठ करता हूँ। यस्याश्चतस्रः प्रदिशः पृथिव्या यस्यामन्नं कृष्टयः संबभूवुः या बिभर्ति बहुधा प्राणदे जत्सा नो भूमिर्गोष्वप्यन्ने दधातु। ऐसा मूल मंत्र हुआ। इसके पश्चात पदपाठ का क्रम है। ओम यस्याः चतस्रः प्रदिशः पृथिव्याः यस्याम् अन्नं कृष्टयः संबभूवुः या बिभर्ति बहुधा प्राणत एजत सा नः भूमिः गोषु अपि अन्नं दधातु। ऐसा इस मंत्र का पदपाठ हुआ। इसके सरलार्थ को हम विचार करते हैं। इसका सरलार्थ इस प्रकार है। यस्याः पृथिव्याः चतस्रः दिशः सन्ति, यस्यां पृथिव्यां शस्यानि उत्पन्नानि मनुष्याश्च उत्पन्नाः, या पृथिवी प्राणशीलान् गतिशीलाञ्च विविध प्रकारेण धारयति, सा पृथिवी अस्मान् गवादि पशुषु शस्ये च प्रस्थापयतु। ऋषि प्रार्थना करते हुए कहता है कि जिस पृथ्वी के चारों ओर दिशाएँ रहती हैं, जहाँ जिस पृथ्वी में शस्य धान्य संपदा उत्पन्न होते हैं, जिस पृथ्वी में मनुष्यगण की उत्पत्ति होती, जो पृथ्वी प्राणशील और गतिशील व्यक्तियों को, प्राणशील व्यक्तियों को, प्राणवान व्यक्तियों को, संचाल्यमान व्यक्तियों को, सचर प्राणियों को विविध प्रकार से धारण करती है, वह भगवती वसुधा, वह पृथ्वी हम लोगों को गवादि पशुएँ, गवादि पशु में और शस्यों में उपस्थित करावें। अर्थात वे पृथ्वी, वह पृथ्वी भगवती जगदम्बा वसुधा माता हमें प्रजा, पशु इत्यादि विविध प्रकार के धन धान्य से संपन्न करें। यह इस मंत्र का भावार्थ हुआ। अग्रिम मंत्र है, यस्यां पूर्वे पूर्वजना विचक्रिरे यस्यां देवा असुरानभ्यवर्तयन् गवामश्वानां वयसश्च विषाभगं विष्ठाभगं वचः पृथिवी नो दधातु। यह मूल मंत्र हुआ। पुनर् एक बार मैं इस मंत्र का पाठ करता हूँ। यस्यां पूर्वे पूर्वजना विचक्रिरे यस्यां देवा असुरानभ्यवर्तयन् गवामश्वानां वयसश्च विष्ठा भगं वचः पृथिवी नो दधातु। यह मूल मंत्र संहिता का हुआ। इसका पदपाठ इस प्रकार है। यस्यां पूर्वे पूर्वजना विचक्रिरे यस्यां देवाः असुरान् अभि अवर्तयन् गवाम अश्वानां वयसः च विस्था भगं वर्चः पृथिवी नः दधातु। यह पदपाठ हुआ। इसके पश्चात इस मंत्र का सरलार्थ हम पढ़ते हैं। मंत्र में ऋषि कहता है, यस्यां पृथिव्यां पूर्वजाः विविध कर्माणि अकुर्वन्, यस्यां पृथिव्यां देवाः असुरान् पराजितवन्तः, या पृथिवी गवादीनां विचित्रम् आश्रयस्थानं सा पृथिवी अस्मभ्यम् ऐश्वर्यं तेजश्च प्रयच्छतु। ऋषि कहता है, जिस पृथ्वी में, जिस भूभाग में हमारे पूर्वज अनेक प्रकार के कर्मों को किए हैं, यज्ञ यागादि कर्म किए हैं, और जिस पृथ्वी में देवता असुरों को पराजित किए हैं, देवासुर संग्राम में जब देवताओं ने असुरों को पराजित किया, वह यही भूमि था। इसी भूमि में देवताओं ने असुरों को पराजित किया और जो पृथ्वी गवादि विचित्र प्राणियों के भी आश्रय स्थान है, विविध प्राणियों के भी गवादि पशुओं के आश्रय स्थान रूपा है, वह भगवती वसुधा, वह पृथ्वी हमें ऐश्वर्य और तेज हमारे लिए प्रदान करें। ऐसी प्रार्थना इस मंत्र में ऋषि के द्वारा की गई है। अग्रिम मंत्र है विश्वंभरा वसुधानी प्रतिष्ठा हिरण्यवक्षा जगतो निवेशनी वैश्वानरं बिभ्रतीं भूमिरग्निमिन्द्र ऋषभाद्रविणेनो दधातु। पुनर् एक बार मैं इस मंत्र का पाठ करता हूँ। विश्वंभरा वसुधानी प्रतिष्ठा हिरण्यवक्षा जगतो निवेशनी वैश्वानरं बिभ्रती भूमिरग्निमिन्द्र ऋषभाद्रविणेनो दधातु। यह संहिता पाठ हुआ। इसका पदपाठ इस प्रकार है। विश्वंभरा वसुधानी प्रतिष्ठा हिरण्यवक्षाः जगतः निवेशनी वैश्वानरं बिभ्रति भूमिः अग्निम इंद्र ऋषभा द्रविणे नः दधातु। यह पदपाठ हुआ। इस मंत्र का सरलार्थ इस प्रकार है। ऋषि के द्वारा कहा जाता कि विश्वस्य भरण पोषणकारिका धनस्य कारिका समेषाम आश्रयस्थानं हृदये सुवर्णधारिका जगतः निवासस्थानम् अथवा जगति उत्पन्नानां प्राणिनां शैथिल्यदानकोरका शैथिल्यदानकारका इंद्रेण रक्षिता पृथिवी वैश्वानरं धारयन्ति अस्मान् धने प्रस्थापयतु। भगवती पृथ्वी के अनेक विषयों का वर्णन इस मंत्र में प्राप्त होता है। भगवती वसुधा के अनेक स्वरूपों का प्रतिपादन इस मंत्र में किया गया। कहा जाता है ऋषियों के द्वारा कि विश्व, संपूर्ण विश्व की जो भरण पोषण करने वाली है अन्न इत्यादि प्रदान के द्वारा, और जो विविध प्रकार के धन संपदाओं की धरित्री है, धारिका है, और सभी प्राणियों का जो मूल आश्रय स्थान है, हृदय में जो सुवर्ण धारण की हुई है, ऐसा और संपूर्ण जगत के निवास स्थान रूप में जो भगवती है, वह अथवा जगत में उत्पन्न समस्त प्राणियों को शिथिलता प्रदान करने वाली जो है, ऐसी और इंद्र के द्वारा जिस पृथ्वी की रक्षा की गई है, ऐसी पृथ्वी जो वैश्वानर अग्नि तत्व को धारित करती है, धारण करती है, वह पृथ्वी हम सभी के लिए धन प्रदान करें, हम लोगों को धन से अलंकृत करें, ऐसा प्रार्थना इस मंत्र में किया गया है। इस पाठ में, प्रथम भाग के पाठ में आपके लिए इन मंत्रों का पूर्ण अर्थ प्रतिपादित किया गया। पुनः आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।